आज इस वीडियो में हम लोग Philips bikini trimmer का रिव्यू देखेंगे। इसकी पैकेजिंग ट्रांसपेरेंट होती है, इसमें बाहर से ही bikini trimmer दिखता है। इसका कलर बहुत ही अच्छा हॉट पिंक है। पैकेट को खोलने पर हमें एक ट्रिमिंग मशीन मिलती है जो कि बैटरी ऑपरेटेड है। साथ ही साथ हमें यहाँ पर दो अटैचमेंट मिलते हैं, एक ट्रिमिंग अटैचमेंट और एक सेविंग हेड अटैचमेंट, एक ब्रश और एक ट्रिमिंग कोम्ब। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर नीचे तीन निशान दिए हुए हैं, नीचे एक ट्रायंगल बना है और ऊपर भी एक ट्रायंगल ज़ीरो और वन का निशान बना हुआ है। जब हम इस ट्रायंगल को ट्रायंगल पर ले जाते हैं तब हम इसे ओपन कर सकते हैं और यहाँ से हम इसमें डबल ए बैटरी को डाल सकते हैं या रिमूव कर सकते हैं। फिर से जब हम नीचे वाले ट्रायंगल को ज़ीरो पर लाते हैं तो ये क्लोज हो जाएगा और जब हम इस ट्रायंगल को वन पर ले जाते हैं तब ये ट्रिमर वर्क करने लगता है। तो यानी कि जब हम ट्रायंगल से ट्रायंगल पर ले जाएंगे तो ये ओपन हो जाएगा, जब ज़ीरो पर ले जाएंगे तो ये क्लोज हो जाएगा और जब हम वन पे लेके जाएंगे तो ये वर्क करने लगेगा। यहाँ पर मैंने अभी ट्रिमिंग हेड लगा के रखा हुआ है, इसके ऊपर अब मैं यहाँ पर ट्रिमिंग कोम्ब को लगा दूंगी। आप इस ट्रिमिंग कोम्ब को आप ट्रिमिंग हेड पर इस तरह से लगा दें। इससे बिकनी एरिया के जो काफ़ी लंबे बाल होते हैं उन बालों की लेंथ फोर एम एम तक शॉर्ट हो सकती है। फिर आप इस ट्रिमिंग कोम्ब को निकाल दें और केवल इस ट्रिमिंग हेड के द्वारा जो बाल हैं उनको ट्रिम करें, जिससे कि उसकी लेंथ 0.5 mm तक हो जाएगी। फिर आप इस ट्रिमिंग हेड को भी रिमूव कर दें। इसको रिमूव करने के लिए ऊपर भी दो निशान दिए हुए हैं। जब आप नीचे वाले ट्रायंगल को ऊपर वाले ट्रायंगल से मिलाएंगे तो ये ओपन हो जाएगा, इससे कि आप इसको रिमूव करके दूसरे हेड को लगा सकते हैं।
और जब फिर से ट्रायंगल को वन पे ले आएंगे तो ये क्लोज हो जाएगा और वर्क करने के लिए तैयार रहेगा। जैसा कि मैं यहाँ पर अब मिनी सेवर हेड को लगा दूंगी, यानी कि आप इस मिनी सेवर हेड का यूज़ ट्रिमिंग की बात करें जिससे कि आप बहुत ही स्मूथ स्किन पा सकते हैं। इस मिनी सेवर हेड के ऊपर एक पूरा कवर है जिससे कि आपका कटने का डर नहीं रहता है और आपकी स्किन भी बिल्कुल स्मूथ हो जाती है। ज़ीरो एम एम तक ये क्लेम करता है कि ये आपके जो बाल हैं उनको रिमूव कर देता है। ज़ीरो एम एम यानी कि आपको नहीं दिखते हैं बाल और आपकी स्किन अच्छे से शेव हो जाती है। यहाँ पर ब्रश दिया हुआ है, इससे आप अपने जो के ट्रिमिंग अटैचमेंट है उसको आप इससे क्लीन भी कर सकते हैं। और साथ ही साथ आप अगर चाहें तो ये जो अटैचमेंट दिया हुआ है उससे उसको मशीन से अलग करें और फिर उसके बाद केवल अटैचमेंट को आप जो में नल के पानी में धो लें, जिससे कि ये हाइजीन के पर्पज़ से भी ये बहुत ही अच्छा रहता है। यहाँ पर मैं इस ट्रिमर का रिव्यू ये देना चाहूँगी कि ऐसे तो हेयर रिमूवल के और भी कई मेथड हैं जैसे waxing, hair removal cream and shaving, लेकिन वैक्सिंग से बहुत ही ज़्यादा पेनफुल मेथड है फॉर बिकनी एरिया के लिए, क्योंकि बिकनी एरिया बहुत ही सेंसिटिव स्किन होती है वहाँ की और वैक्सिंग करने पर रैशेस पड़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। साथ ही साथ ये काफ़ी पेनफुल मेथड है, अगर आप इतना पेन नहीं सह सकते हैं तो ये आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है। और अगर हम शेविंग की बात की जाए तो नॉर्मल अगर आप ब्लेड से शेव करते हैं तो कटने का बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। इतना सेंसिटिव एरिया में कट वगैरह नहीं होना चाहिए, इसलिए मैं शेविंग को भी प्रेफर नहीं करती हूँ। रही बात अगर आप हेयर रिमूवल क्रीम की बात करें तो उसमें काफ़ी ज़्यादा केमिकल्स रहते हैं और सेंसिटिव एरिया के लिए ये बहुत बिल्कुल भी सही नहीं रहता है, इसलिए मैं इसको भी नहीं प्रेफर करती हूँ। और इस अगर मैं इस पर्टिकुलर ट्रिमर की बात करूँ तो ये मुझे काफ़ी सही लगा, क्योंकि पहला तो ये बैटरी ऑपरेटेड है, इसके लिए आप इसे कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं, बेझिझक होके आप इसे बाथरूम में भी यूज़ कर सकते हैं। इजी टू कैरी भी है, बैटरी ऑपरेटेड है, आप इसे कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। दूसरी बात ये है कि इसमें दो अटैचमेंट दिए हुए हैं, इनफैक्ट तीन अटैचमेंट दिए हुए हैं अगर हम इसकी ट्रिमिंग कोम को भी मिला लें तो, जिससे कि इसमें सबसे पहले अगर कोम से हम ट्रिम करना चाहें बालों को तो आप जो ट्रिमिंग हेड वाला दिया होता है अटैचमेंट उसको लगाएं, उसके ऊपर इस कोम्ब को लगा लें, तो उससे 4 mm तक आपके बाल छोटे हो जाएंगे या 4 mm तक आपके बालों की लेंथ हो जाएगी। फिर आप इस कोम्ब को हटा दें, केवल आप जो ट्रिमिंग हेड है उससे बालों को ट्रिम करें, उससे बालों की लेंथ 0.5 mm तक हो जाएगी, जो कि काफ़ी छोटी होती है। और इसको भी आप कम करने के लिए आप इस ट्रिमिंग हेड को भी रिमूव कर दें। फिर आप जो ये अटैचमेंट दिया हुआ है मिनी सेवर हेड जिसे कि बोलते हैं, उसको लगाएं अपनी मशीन पे और फिर उससे बालों को ट्रिम करें, जिससे कि आप क्लियर एकदम स्मूथ स्किन भी पा लेंगे और इसमें बिल्कुल भी पेन नहीं होता है और ना ही इसमें कटने का डर रहता है। साथ ही साथ आप ये वॉशेबल भी है, आप हाइजीन के पर्पज़ से भी देखें तो ये काफ़ी अच्छा है। आप अटैचमेंट को हटाकर उसे नल के पानी में अच्छे से धो सकते हैं, फिर जब वो सूख जाए तब उसको मशीन में लगा करके फिर से यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से मेरे लिए ये प्रोडक्ट बेस्ट है। अभी इसका और भी न्यू वर्जन आ गए हैं जिसके साथ में बाकी सब अटैचमेंट तो वही है, लेकिन साथ में ट्रेवल पाउच भी मिलता है जिसे कि कैरी करना और इजी हो जाता है। होप अगर इसके प्राइस की बात की जाए तो इसका प्राइस दो हज़ार एक सौ पंचानबे रुपये है, लेकिन इस पे कई बार सेल भी आती है और सेल में ये 1600 से 1700 तक मिल जाता है। जब मैंने इसे ख़रीदा था तो ये काफ़ी लाइटनिंग डील में था, इसलिए मुझे 1500 में ये मिल गया था। अगर मैं इसका एक शॉर्ट में रिव्यू देना चाहूँ तो ये पेनलेस, सेफ, हाइजीनिक पर्पज़ से भी अच्छा है। होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.